दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Poco X3 Pro mobile का एंटीना केबल किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने इसका बैक कवर खोलना है। बैक कवर खोलने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख ले और बिल्कुल उस तरह आपने इसका बैक कवर खोल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसके सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए, ऊपर वाले भी और नीचे वाले भी। तो पहले नीचे वाले पेज खोल ले और इसका जो एक कवर है, इसमें लाउडस्पीकर होता है, वो कवर बाहर निकाल ले। इसके बाद इसके ऊपर हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि इसका जो एंटीना केबल होता है उसका एक जैक मेन बोर्ड पर लगता है, एक जैक एक जैक सर्किट बोर्ड पर लगता है। तो आपने दोनों दोनों की ये कवर उतारने हैं। उसके बाद इसके सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद इसके जो जैक है ये जैक निकाल ले और इस केबल को बाहर निकाल ले। तो दोस्तों, ये इसका एंटीना केबल है। अभी इसमें दूसरा नया एंटीना केबल लगा ले। तो दोस्तों, मैं वही दोबारा लगा रहा हूँ, सिर्फ आपको तरीका बताने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। इसमें अक्सर केबल जो है अंदर से इसकी वायर टूट जाती है, तो फिर इस ये सिग्नल में मसला करता है, या इसका जैक टूट जाता है तब ये सिग्नल में मसला करता है। दूसरा केबल लगाने के बाद इसके दोनों जैक लगा ले और इसको बैटरी कनेक्ट करने के बाद इसके ये कवर लगा ले, ऊपर वाले भी और नीचे वाले भी। तो दोस्तों, इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों, इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे। अगर इस पर आप छोड़ने पेच लगा लिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। तो दोस्तों, पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगाना है। बैक कवर लगाने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके वो वीडियो देख ले और बिल्कुल इस तरह आपने इस पर बैक कवर लगा देना है। तो दोस्तों, वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।